नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। चीन में कोरोना वायरस कैसे फैला, इसको लेकर के तरह तरह की बातें आई। जैसे कि एक बात ये कही गई कि सांप से ये आ, इंसान में आया, फिर आया कि नहीं नहीं चमगादड़ से इंसान में आया, बहुत तरह की बातें होती रही। लेकिन अब जो बात निकल करके आई है परीक्षण के बाद, रिसर्च के बाद, उसमें यह बात मुकम्मल साबित हो रही है कि ये जो है चमगादड़ से ही इंसान में आया, यानी कि चमगादड़ खाने से। पिछले दिनों आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया में एक लड़की का वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें उस चमगादड़ खाते हुए से दिख रही है और ये कहा गया है कि इसी लड़की के चमगादड़ खाने से कोरोना वायरस आया। एक बात ये इस्टेब्लिश हो चुकी है कि कोरोना वायरस जो होता है वो जानवरों में, जीव जंतुओं में होता है और उन्हीं से जो है इंसान में ये ट्रांसफ़र हुआ। तो अभी क्या हुआ है कि इसके जो लैसे जनरल है उसमें प्रकाशित हुआ है रिपोर्ट, उसके मुताबिक ये कहा गया है कि इस वायरस के 10 जेनेटिक कड़ियों को देखने के बाद जोड़ना जोड़ा गया उसको, फिर पाया गया कि इसके चमगादड़ से करीबी रिश्ते निकल रहे हैं इस वायरस के। Chinese Centre for Disease Control and Prevention के प्रोफेसर गुइजेन वू ने कहा है कि इस अध्ययन के सभी आंकड़े वायरस के अनुकूल साबित हुए हैं। शुरुआत में वायरस चमगादड़ में पाया गया। कुछ दिनों पहले खबर आई थी कि वायरस की असली वजह वुहान में बिकने वाले जो सांप है, बट सांप से नहीं रिश्ता, इसका एग्जैक्ट रिश्ता निकला निकला है इसी चमगादड़ से ही। और इससे पहले ऐसा नहीं है कि चमगादड़ से पहली बार इस तरह का वायरस फैला हो, इसके पहले भी जो है ऐसे वायरस फैलते रहे हैं। आ, जो मारबर्ग, निपाह और हेड्रा वायरस की वजह चमगादड़ ही था। आ, ये वायरस पिछले कुछ दिनों में युगांडा, मलेशिया, बांग्लादेश और ऑस्ट्रेलिया में फैले थे। Ebola, rabies, SARS, MERS virus की असली वजह भी चमगादड़ों को ही माना गया था। यानी कि चमगादड़ पहले से भी बीमारी की जड़ रहे हैं, ऐसे वायरस की जड़ रहे हैं, और वही गलती एक बार फिर वहाँ के लोगों ने की और उससे क्या हुआ कि चमगादड़ के खाने से जो है वो वायरस ट्रांसफ़र हो गया इंसान में, और जो जो उनके संपर्क में आता चला गया वो उससे जो है वो प्रभावित होता चला गया। ये ज़रूरी नहीं है कि आ, बहुत कुछ इस बात पे भी डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी में कितनी कैपेसिटी है आ, ऐसे वायरस से लड़ने की। कुछ लोग प्रभावित हो जाते हैं, कुछ लोग नहीं होते हैं, लेकिन जो भी ऐसे संक्रमित इलाके से आते हैं ये गाइडलाइंस है कि उनका जो परीक्षण जरूर किया जाना चाहिए और वही हो रहा है। अब दुनिया इससे हलकान हो रही है क्योंकि है क्या ना कि ग्लोबल ज़माना है, यानी कि ग्लोबल विलेज जिसको बोला जाता है। क्यों? क्योंकि जो है संचार से और आवागमन से एक दूसरे के नज़दीक इतनी दुनिया आ चुकी है कि यदि आज कोई सोचे कि हम चाइना से कट करके रह लेंगे तो वो संभव नहीं है। तो चाइना में जिस जिस देश के नागरिक रह रहे होंगे, स्वाभाविक सी बात है कि या तो वो अपना वहाँ इलाज कराएंगे और नहीं यदि अपने देश में उनका देश उनको एयर लिफ्ट करा करके वापस बुलाता है तो यहाँ परीक्षण उनको कराना पड़ेगा, क्योंकि भारत भी इस बात को लेकर के चिंतित है, काफ़ी भारतीय वहाँ पे है, अमेरिका चिंतित है, दुनिया के तमाम देश चिंतित है कि कैसे वो अपने नागरिकों को सुरक्षित बाहर निकाले और अपने जो नागरिक उनके देश में है वो चाइना ना जाने पाए जब तक कि बहुत ही कोई ज़रूरी और इमरजेंसी ना हो। तो ये चल रही है पूरी दुनिया में कवायद और ये लगभग अब इस्टेब्लिश हो चुका है कि चमगादड़ के की वजह से ही ये वायरस फैला। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।